हेलो माई दियर टाइनी टोर्स, होब यू ओलर फाइट, यूर्दी पाक्षी मैं वेलकम यू तू यू तू यू तू यू तू आपको जो आज होमग मिला है उसमें आपको नंबर्स पर 51-100 लिखने हैं and we are going to write all these numbers all together and you have finished your 1-100 counting, आप क्या करना है आपको, और प्रैक्टिस करनी है, बोल बोल कर लिखना है, और रिक्टिट तू से और राइट, आपको नंबर्स सीक्वें से भी लाग हुझा है ना, तो नंबर्स रिकरनाइजेशन आप कर चुके हैं बार बार है ना, O means number of 1s and T means number of 10s, but in the last row I have written 1s, 10s and H for 100, H किस के लिए है, 100 के लिए, because जब हमारा 3 रिजिट आजाएगा, तो हमारा वो 100 का नंबर होगा, आपने पहले 1-9 नंबर सीके थे, वो 1s के नंबर थे, single रिजिट नंबर, पिर जब 2 रिजिट के नंबर आगे तो वो 10s तके ह हो गए, और 100 में आपको 100 का नंबर भी मिल जाएगा, तो what we have to do, आपकी बुक में पेन नंबर 60 में पे दोर्स दिये हैं, आपको speak and write करना है, बोल बोल के लिखना है, take out your book and start writing with me, I will write on the board, you will write on the book, okay let's start, we will write the number, 51, 51, yes, 52, 52, 53, 53, 54, 54, 55, 55, 56, 56, 56, आपके नंबर आएगा, बीटा, 57, 57, 57, 58, 58, 59, 59 and when it is 9, क्या हो जाता है, 9 changes, rhyme के निचे नंबर, new नंबर, 0 and जब जब 9 के बाद, यहां अमारा 10 का नंबर ही, change होता है, तो बताएगे क्या लिखेगी मैं, 5 के बाद, next number है, आपका 6, तो 60, 60, it will be 60, 60, here, तो आपने, 5, 51, 51 के लोग, क्या लिखेगी नंबर, और एट जब ए लिखेगी मैं, का लिखेगी लिखेगी मैं, 6, 1, 61, 61, 62, 62, 63, 64, 64, 65, 65, 66, 66, right? 67, 67, 68, 69, 69, and 70, 70, very good. Now clap for yourself. आपने 2 rows complete करनी हैं. 70, 70, yes. Who is going to tell me what is the next row, वेटा? The next row will be 71, 71. 70, 71, 71, 72, 72, 73, 74, 74, 75, 75, 76, 76, okay? And 77, 77, 78, 78. Now it will be 79, 79, and 80, 80. 90 लिजी 0, और 7 के बाद, 8080, है ना? Now what we will write next number? Next number will be 80, 80 के बाद के बाद के बाद के आएगा, बता ही? Yes. It will be 81, 81. It will be 81, 81, 82, 82, 83, 83, 84, 84, 85, 85, 86, 86. 8, 87, 87, 88, 88, 89, 89, and 90, 90. कितनी सारी काँ प्राद के बाद के बाद के बाद के बाद के बाद के बाद के लिए? 90, 90. Yes. Now we are in the last row. Now start writing. 91, 91, 92, 93, 94, 95, 95, 96, 96, 96, 96, 97, 97, 98, 98, 99, 99, and after 99 it will be 100, yes, this is 100, this number is called 100, और इसमें जो 1 है, वो 100 का नमबर है, रिको, वे आमने पर हैच लिखा न, H for 100, तो आप 100 की नमबर तक पहुंचके हैं, clap करो सब अपने लिए, good, what you will do, after writing this 1 to 100, 51 to 100, you will read the numbers, okay, fast reading करनी है, फटा फटा फट, ये, start with me, 5 1, 51, 5 2, 52, 53, 53, 54, 54, 55, 55, 56, 56, 57, 57, 58, 59, 59, 60, 63, 61, 61, 62, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 65, 66, 66, 67, 68, 68, 6, 9, 69, 7, 0, 70, 7, 1, 71, 7, 2, 72, 7, 3, 73, 7, 4, 74, 7, 5, 75, 7, 6, 76, 7, 7, 77, 78, 7, 9, 79, 80, 80, 81, 81, 82, 82, 83, 83, 84, 84, 85, 85, 85, 86, 86, 86, 87, 87, 88, 88, 89, 90, 91, 91, 92, 92, 93, 93, 94, 94, 95, 95, 96, 96, 97, 97, 98, 98, 99, 99, 100, इस तरा जी नम्मर को रीट करना आप जब तक इस तरह से कांटिक को रीट नहीं करेंगी ना लाओडली, फास्ली आपको यह लान नहीं होगी ठीक है तो आपको इस तरह की प्रैक्टिस जरूर करनी है जैसे आपकी मैं आपने बताई है गखे वीपी I hope you have enjoyed this session we will meet again, till then bye bye, see you soon झाल